पिछले बार हम लोग बात कर चुके हैं महाकाली रिवर ट्रीटी के ऊपर, वो क्यों हुआ था, क्या उसका सिग्निफिकेंस था, सारी कंसेप्ट हम लोग पिछले लेक्चर में बात कर चुके हैं। अब हम लोग बात करने जा रहे हैं आज के लेक्चर में Indo Nepal treaty peace and friendship, जो कि हुआ था उन्नीस सौ पचास ईस्वी में। अब समझिएगा उन्नीस सौ पचास ईस्वी में क्या हुआ था, अपने इंडिया में क्या हुआ था। तो आपको याद है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास ईस्वी को ही अपना कॉन्स्टिट्यूशन इंट्रोड्यूस किया गया था, इन्फोर्स्ड किया गया था अपने कंट्री में। कुछ पार्ट पहले हो चुका था, लेकिन ओवरऑल इसको छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास ईस्वी में इंट्रोड्यूस कर दिया गया था। अब इसमें नेपाल का क्या मतलब? नेपाल आपको पता है कि नेपाल का जो सिक्योरिटी है वो पहले देखती थी ब्रिटिश गवर्नमेंट। जब इंडिया इंडिपेंडेंट हो गया, इंडिया इंडिपेंडेंट हो गया तो उसका जो रीज़न है आपको पता है कि वो लैंडलॉक कंट्री है और उसका इन्फ्लुएंस जो होता है अपने इंडिया और नेपाल के बीच में जम के चलता है। और आगे चल के देखिए उसके देखिए अगर बॉर्डर के उस पार देखें तो आपको चाइना का इन्फ्लुएंस मिलता है, जो कि अपने इंडिया के लिए थोड़ा ख़तरनाक है। मैक्सिमम अगर वो हो सकता है छोटा देश को कोई भी देश चाहेगा कि अपने अंदर मिला ले, क्योंकि उसके पास आर्म नहीं होंगे, आर्म फोर्सेस नहीं होंगे, तो आसानी से होगा कि उस एरिया को अपने में मिला लिया जाए। इस बात का डर नेपाल को हमेशा लगा रहता था। आपको पता है कि सुगौली ट्रीटी, ट्रीटी के अकॉर्डिंग आपको पता है कि उसके पहले जो वार हुआ था, आप उसका नाम बताएंगे कौन सा वार हुआ था जिसमें वन थर्ड ज़मीन जो है नेपाल हार चुका था। इस वार में आपको पता है कि वन थर्ड हार चुका था। आपका नेपाल का जो एक्सटेंशन था उस कहाँ तक था, तो आपको पता है सतलज रिवर के आसपास तक चला गया था। बहुत बड़ा एक्सटेंड कर चुका था ब्रिटिश गवर्नमेंट, उस पर हराई, उसके बाद वन थर्ड इंडिया में मिल चुका और उसके बाद नेपाल बना। आप समझिएगा उन्नीस सौ पैंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में इंडिया आज़ाद हुआ और उन्नीस सौ पचास ईस्वी में अपना कॉन्स्टिट्यूशन रिपब्लिक बन गया। अब यहाँ पे सबसे ज़्यादा मुद्दा इस बात का रहा कि क्योंकि ये लैंडलॉक कंट्री है और एक क्लोज एरिया में है, तो जिसके कारण से उसका ट्रेड, जैसे आपको पता है कि ट्रेड सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस या सबसे ज़्यादा जो ट्रेड किए जाते हैं समुद्र के रास्ते से थोड़ा सस्ता पड़ता है। अगर लैंड से जाएंगे तो थोड़ा सा मुश्किल होता है, उसके लिए ज़मीन भी कोई ना कोई देना चाहिए। आपको पता है कि नेपाल जो है दो मेजर कंट्री के साथ में वो बीच में वो क्या कह सकते हैं वो लॉक्ड है। जैसे उधर में चाइना है जो कि आप जानते हैं बहुत बड़ा कंट्री है, और इधर इंडिया है, ये भी क्या है बहुत बड़ा कंट्री है, उसके बीच में छोटा सा है देश। अच्छा, ये भी आपको पता होगा कि इंडिया के साथ में कितने स्टेट है, नेपाल के साथ में अपने इंडिया का कितने स्टेट बॉर्डर शेयर करते हैं, तो आपको पता होगा उत्तराखंड, जो कि बॉर्डर शेयर करता है, यूपी भी बॉर्डर शेयर करता है, बिहार, वेस्ट बंगाल और सिक्किम से शेयर करता है। और सबसे लंबा डिस्टेंस, जब से लंबा डिस्टेंस कौन शेयर करता है तो आपको पता है बिहार, लगभग 726 किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करता है। और सबसे छोटा बात करें तो सिक्किम जो कि 99 किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करता है, मतलब बॉर्डर शेयर करता है। तो मिनिमम हो गया कौन सा, सिक्किम, और मैक्सिमम बिहार होता है, ये याद रख सकते हैं। अब समझते हैं कि इस बात में अब इस ट्रीटी का क्या मतलब हुआ। ये ट्रीटी का नाम से ही आपको दिख रहा है कि ये किस लिए किया गया था, तो फ्रेंडशिप करने के लिए। और इसमें क्या मेन सिग्निफिकेंस रहा होगा, तो पीस रहे दोनों देश के बीच में। डर इस बात का इंडिया को नहीं था, डर इस बात का नेपाल का था कि वो, क्योंकि वहाँ पे ब्रिटिश गवर्नमेंट उसको हर चीज़ का सुविधा देते थे और वहाँ से जो ट्रेड भी उसका हुआ करता था, जो भी सामान अपने इंडिया से मैक्सिमम जाते थे, क्योंकि उसका जो नेपाल का कुछ रीज़न ही ऐसा है कि चाइना से कम ही उसका एक्सपोर्ट कर सकता कर सकता है, लेकिन उधर उस एरिया चाइना साइड में एरिया बहुत हाइट पे है, जिसके कारण थोड़ा मुश्किल होता है। अगर इंडिया के साथ में बड़ा डिस्ट्रीब्यूट होता है तो आपको पता है डिस्ट्रीब्यूट होता है तो वो चला जाता है चाइना के साथ में मिलने लगता है। आपके ओली के जो गवर्नमेंट हुआ वो देखते हैं कि ज़्यादा वो टेंड थे किसके तरफ, चाइना की तरफ। इंडिया से कुछ ना कुछ वो काला पानी को लेकर के, काला पानी का डिस्प्यूट भी हम लोग समझने वाले हैं, उसके बाद मधेसी डिस्प्यूट, बहुत सारे अभी कंसेप्ट हम लोग समझने वाले हैं। इसमें इस पर हम लोग कंसंट्रेट करते हैं, इधर उधर भटकते नहीं हैं। पहला चीज़ समझिएगा, इस ट्रीटी का मेन था कि भाई दोनों देश के बीच में पीस रहे, कोई एक दूसरे को इनएक्ट एक इनहैक्स क्या कर ले, अपने अंदर ना मिला ले। दूसरा कि आपस में फ्रेंडशिप रहे। अब समझिएगा इंडिया बहुत बड़ा कंट्री है, तो ये नेपाल को चाहता था कि वो ठीक है इंडिपेंडेंट है तो रहे, लेकिन इंडिया के बिना वो इंडिपेंडेंट नहीं रह सकता। हो सकता है चाइना उसको अपने अंदर ले ले। लेकिन समस्या ये थी कि अब नेपाल तो लैंडलॉक कंट्री है, तो ट्रेड कैसे किया जाए। तो इंडिया पहले से भी हर चीज़ को, हर देश को लेकर के थोड़ा सा झुका हुआ है कि भाई हर देश आगे बढ़े, तो पड़ोसी का फर्स्ट पड़ोसी के बारे में बात करता है इंडिया। तो उस समय ये ट्रीटी किया गया था उन्नीस सौ पचास ईस्वी में। उन्नीस सौ पचास ईस्वी में जो ट्रीटी किया गया था उस समय का जो आ, आ, नेपाल का, किसका, नेपाल का जो पीएम थे, पीएम तो नहीं कहे, वहाँ का किंग थे जो कि जंग बहादुर राणा। इनका एक्चुअली नाम है मोहन जमशेर, जमशेर जंग बहादुर राणा, ठीक है, क्या, मोहन जमशेर जंग बहादुर राणा, ये वहाँ के किंग एज ए पीएम आप इमेजिन कर सकते हैं उस समय का ए पीएम थे। तो आपको याद है महाकाली रिवर जो ट्रीटी हुआ था उसमें भी यही इंपॉर्टेंट रोल अदा किया था, और वो भी महाकाली ट्रीटी भी आपको याद हो तो कब हुआ था, और ऑलरेडी इस लेक्चर को मैं प्रोवाइड करा चुका हूँ। मैं चाहूँगा कमेंट बॉक्स में इसका जवाब दें।
और दूसरे नंबर में अपने इंडिया से जो थे वो थे इंडिया से वो जो जदेश्वर नारायण सिंह थे, ये इंडियन एम्बेसडर थे, ये इंडिया का क्या थे, एम्बेसडर थे। इन दोनों के बीच में एक ट्रीटी को अपनाया गया था, इस दोनों के बीच में एक ट्रीटी को अपनाया गया था। ट्रीटी में पहला चीज़ आपको याद रखना है कि कौन कौन थे, तो यहाँ से जंग बहादुर राणा थे और इंडिया से जमशेद, अ, क्या, स-, सिद्धेश्वर नारायण सिंह थे, जो कि दोनों के बीच में क्या हुआ, एग्रीमेंट हुआ इंडिया और नेपाल के बीच में कह सकते हैं। इसमें 10 आर्टिकल जोड़े गए थे, याद रखिएगा। जो भी जैसे, अ, कोई भी एग्रीमेंट होता है तो लिखा जाता है कि क्या-क्या, मतलब किस चीज़ पे एग्रीमेंट हो रहा है। तो इसमें 10 पॉइंट्स, 10 वो आर्टिकल्स क्या किए गए इसमें जोड़े गए थे। तो 10 आर्टिकल्स में आप याद रखेंगे सभी आर्टिकल्स को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जो आर्टिकल्स आपको पढ़ने हैं आर्टिकल 1, 2, 5, 9 और 10 को जान लेंगे तो आप ओवरव्यू समझ जाएंगे कि इस ट्रीटी का क्या मतलब था। अब समझिएगा इस ट्रीटी में एक्चुअली अगर ओवरव्यू देखें तो क्या कहना चाहता है ये इंडिया जो है, इंडिया ये क्या कहता है किससे, नेपाल से, कि आप क्या कर सकते हो कि भाई इंपोर्ट कर सकते हो मेरे कंट्री से, ठीक है, मेरे कंट्री से आप क्या कर सकते, इंपोर्ट कर सकते हो। उसमें आपको टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है, जैसे बॉर्डर टैक्सेस जो लगते हैं उसको देने की ज़रूरत नहीं है। और ये जो मूवमेंट होगा, मान लीजिए ये नेपाल हो गया और ये इंडिया हो गया, तो यहाँ से आदमी इधर से इधर जा सकते हैं, मतलब फ्री मूवमेंट हो सकता है। इसके लिए पास, पासपोर्ट की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, पासपोर्ट मूवमेंट, तो पासपोर्ट की ज़रूरत आपको नहीं है। आप क्या कर सकते हैं, आसानी से इधर से उधर जा सकते हैं। और यही रीज़न होगा जहाँ से आपको मान लीजिए ये बॉर्डर है इंडिया और कौन से नेपाल के बीच का बॉर्डर है, तो इस रीज़न में आपको पता है कि मधेसी लोग रहते हैं, मधेसी में बहुत सारे जाति लोग आते हैं, एक तरह से कास्ट कह सकते हैं। और ये मैक्सिमम इंडिया से लोग क्या किया, वहाँ पे जाके बसने लगा, वहाँ पे ट्रेड वगैरह जो भी करना था करने लगा। वहाँ के भी लोग यहाँ पे, जैसे बहुत लोग का शादी नेपाली का अपने इंडिया में हुआ, इंडियन का नेपाल में हुआ है, तो ये सब समस्या रही है। तो यहाँ पे पहला चीज़ इसी एग्रीमेंट के अगर फ्री मूवमेंट दिया गया कि आप आसानी से यहाँ से जा सकते हो, इंपोर्ट कर सकते हो, सामान खरीद सकते हो। आप सामान को ऐसा, गुड्स को ऐसा नहीं कि आप ट्रेड, आप क्या कर सकते हो, ले भी जा सकते हो, नेपाल में आप लेके भी जा सकते हो फ्री में, फ्री मतलब खरीद करके बिना बॉर्डर टैक्स दिए हुए, और उसको वापस ले भी सकते हो। मतलब वहाँ से आप चाहो तो वहाँ से खरीद के यहाँ ले आओ, यहाँ से वहाँ तक खरीद के ले जाओ। जैसे चीनी का दाम आप नेपाल में महंगा है तो लोग ज़्यादातर शादी होते हैं तो चीनी वगैरह जो होता है अपने इंडिया से खरीद करके ले जाते हैं, बॉर्डर टैक्सेस देने नहीं पड़ते हैं, तो आसान थोड़ा सा सस्ता पड़ ही जाता है। तो ओवरव्यू ये इसका कंसेप्ट रहा है किसका, और एक और चीज़ इंपोर्ट कर सकते हैं। इंपोर्ट करने के लिए इंडिया जो है रोड दिया हुआ है कि आप इंडिया के टेरिटरी से होकर के आप इंपोर्ट कर सकते हैं। और इंपोर्ट क्या-क्या कर सकते हैं, तो आप कोई भी जो आपके लिए नेसेसरी है, जो ज़रूरत है, आप आर्म्स भी खरीद के ले जा सकते हैं, है ना। आर्म्स भी क्या कर सकते हैं, खरीद के ले जा सकते हैं, या आर्म्स बनाने के लिए कुछ सामान चाहिए वो भी खरीद के ले सकते हैं, चावल खरीद सकते हैं, कोई गुड्स खरीद कर सकते हैं। और ये भी कहा गया कि इंडिया से आप क्या कर सकते हैं, कोई भी आर्म्स खरीद सकते हैं, मिसाइल खरीद सकते हैं। लेकिन आपको पता है कि इंडिया ही नेपाल का सब कंसेप्ट देखता है, सो भी जो भी है, अ, ये, ये, ये कौन चीज़ फॉरेन पॉलिसी भी इंडिया के साथ ही शेयर करता है। और ये जो इसका जो है बॉर्डर का सिक्योरिटी जो देखता है कौन, इंडिया ही देखता है। तो ओवरव्यू इस एग्रीमेंट का ये इसका व्यू रहा था, ठीक है, आप समझिएगा। आर्टिकल्स में इसी बात को थोड़ा सा लाइन बाय लाइन एक आर्टिकल्स में एक चीज़ को डिफाइन कर दिया गया कि एक कंसेप्ट है, दूसरे में ये डिफाइन कर दिया गया, ये सारी कंसेप्ट चले, समझिएगा। आर्टिकल वन में जो है ये सॉवरेनिटी को लेकर के, मतलब अपना संप्रभुता को लेकर के वो डिफाइन किया गया कि आपको पता है कि सुगौली ट्रीटी इसके बाद से वो सुगौली ट्रीटी को हटा दिया गया था। सुगौली ट्रीटी के अकॉर्डिंग वन थर्ड ज़मीन जो नेपाल को छोड़ना पड़ा था, इंडिया ब्रिटिश इंडियन को देना पड़ा था। तो अगर सुगौली ट्रीटी हटेगा तो क्या ये जो वन थर्ड ज़मीन है फिर नेपाल को दिया जाएगा? तो तो पॉसिबल नहीं था। इसलिए पहले डिफाइन कर दिया गया कि भाई इंडिपेंडेंस का मतलब क्या है, आप सोवरेनिटी की बात कर रहे हैं या टेरिटोरियल इंटीग्रिटी की बात कर रहे हैं, तो वो क्या है। जो जब उन्नीस सौ पचास में जब एग्रीमेंट हुआ उस समय का टेरिटरी कितना है आपका, उसको लेकर के डिफाइन कर दिया गया कि हम दोनों क्या करेंगे, एक दूसरे को रिस्पेक्ट करेंगे अपने टेरिटरी को, मतलब जितना मेरा एरिया है मैं आपके एरिया का में जा जा कर के कोई हम डिस्प्यूट हम लोग नहीं करेंगे, ना आप मेरे एरिया में करेंगे। तो इस चीज़ को फर्स्ट आर्टिकल में क्या किया गया, डिफाइन कर दिया गया। कोई भी एग्रीमेंट का एक बेस बनाया जाता है कि एग्रीमेंट में बात में चल करके कोई दिक्कत ना हो, तो ये पहला चीज़ बेस बनाया गया। आर्टिकल टू में कहा गया कि मान लीजिए कि अगर इंडिया और नेपाल के बीच में किसी तरह के मतभेद हो जाते हैं, हो सकते हैं जैसे पर्सनल कोई मतभेद हो जाता है, जैसे अभी काला पानी को लेकर के हो जाता है। काला पानी आपको पता है कि सुगौली ट्रीटी के अकॉर्डिंग ही काला पानी को क्या किया गया था, कहा गया था काला पानी जो रिवर है वो बॉर्डर है इंडिया और नेपाल का, और काला पानी फिक्स नहीं है कि कौन सा, क्योंकि वहाँ से बहुत सारे रिवर निकलती हैं। तो इंडिया कुछ और रिवर का नाम देता है कि ये काला पानी है और नेपाल कुछ और रिवर का नाम देता है कि ये काला पानी है। तो इस डिस्प्यूट रहा। तो इसमें कहा गया कि अगर किसी प्रकार का फ्रिक्शन हम लोग के बीच में होता है इंडिया और नेपाल के बीच में, तो हम लोग टेबल पे आएंगे, मतलब एक दूसरे को इन्फॉर्म करेंगे कि भाई ये समस्या है। जैसे आप जानते हैं कि बिहार से यूपी से लोग नेपाल में जाते हैं और नेपाल से इंडिया में आते हैं, इसमें भी लेकर के समस्या हो सकते हैं।
तो इसमें अगर किसी तरह का अगर इसके बीच में आपके इंडिया और नेपाल के बीच में अगर समस्या होता है तो हम लोग टेबल पे बैठेंगे, मतलब एक दूसरे को क्या करेंगे, बात करेंगे और तब उसको सुलझाएंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप एक्शन ले लेंगे उसके बाद कुछ ऐसा नहीं करेंगे, तो आप टेबल पे आकर के ही इस चीज़ को हम लोग देखेंगे। तो ये आर्टिकल 2 में क्या किया गया, इसको डिफाइन किया। आर्टिकल 3, आर्टिकल 4 ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। आर्टिकल 5 को देखिएगा, ये इंपोर्ट से रिलेटेड है कि क्या-क्या इंपोर्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे समझाया कि कोई भी गुड्स क्या कर सकते हैं, यहाँ से खरीद करके आप ले जा सकते हैं और वहाँ से खरीद के ले आ सकते हैं। ज़मीन का भी आप धीरे-धीरे से आपको पता है कि पहले जो ज़मीन भी इंडिया में, अ, अ, नेपाल में खरीद सकता था, तो इंडियन बहुत सारे नेपाल में जाके ज़मीन भी खरीद लिए थे। तो सब समझिएगा। अब यहाँ से क्या हुआ, ये यहाँ से गुड्स खरीद सकते हैं, यहाँ से सामान खरीद के ले जा सकते हैं और आर्म्स भी खरीद के ले जा सकते हैं, इंडिया से कोई भी आर्म्स ले जा सकते हैं, एमुनेशन, एमुनेशन भी ले लेकर के जा सकते हैं। बहुत सारे रीजन इसका, अ, ये है, यहाँ से ले जा सकते हैं। इंडिया क्या किया, इसको क्या किया, रोड दिया है कि आप क्या कर सकते हो कि इंडिया के टेरिटरी से होकर के आप क्या कर सकते हो, अपना ट्रेड कर सकते हो, आपको जगह दी जाएगी। अगर इंडिया नहीं देगा तो सिंपल सी बात है वो किसके तरफ जाएगा, चाइना की तरफ, चाइना से रास्ता मांगेगा। एक ट्रीटी उसके बीच में हुआ था इंडिया और चाइना के बीच में, चाइना इसको, अ, नेपाल को एक रोड, अ, ट्रेन रोड देने के लिए ये किया था, प्रॉमिस किया था। हालांकि उ-, उस एरिया में ज़्यादा हाइट है तो थोड़ा समस्याएं होती हैं, अभी तक वो सक्सेसफुल नहीं होते। इंडिया से ही होकर के ज़्यादातर ट्रेड अपना किसका, नेपाल का चलता है। तो ये कहानी आपको याद रखना है। आर्टिकल 9 में ये इन्फोर्स पे दिया गया कि मान लीजिए कि ये, ये जो सिग्नेचर हो रहा है कब से लागू होगा, तो आर्टिकल 9 के अकॉर्डिंग कहा गया कि जिस दिन सिग्नेचर हो जाएगा उसी वक्त से ये ट्रीटी लागू हो जाएगा। तो इसमें क्या किया गया, आपको याद रखना है कि 31 जुलाई 1950 ईस्वी को क्या हुआ था, ये ट्रीटी साइन किया गया था। कौन किया था, तो जंग बहादुर राणा और, अ, जब से, अ, क्या नाम है, सदेश्वर नारायण सिंह, ये दोनों आदमी क्या किए थे, ये दोनों आदमी सिग्नेचर किए थे 31 जुलाई 1950 को, और उसी दिन से ये लागू भी हो गया था, मतलब ये इन्फोर्स कर दिया गया था। और आर्टिकल लास्ट में है अपना आर्टिकल 10, अगर मान लीजिए आप टर्मिनेट करना चाहते हैं इस एग्रीमेंट को, आप क्या करना चाहते हैं, भाई मुझे ये एग्रीमेंट को नहीं मानना, तो आपको क्या करना होगा, एक साल पहले नोटिस देना होगा, है ना। 1 ईयर बिफोर आपको क्या करना पड़ेगा, पहले नोटिस देना पड़ेगा कोई भी पक्ष को। अगर मान लीजिए मुझे पसंद, ये, ये नेपाल इंडिया को पसंद नहीं है तो इंडिया पहले एक साल पहले नोटिस देगा नेपाल को, अगर नेपाल को पसंद नहीं तो नेपाल पहले एक साल नोटिस देगा इंडिया को, तो ही इसको टर्मिनेट किए जा सकते हैं, नहीं तो टर्मिनेट नहीं किए जा सकते हैं। तो एक concept overall in Indo Nepal treaty of peace and friendship 1950 का ओवरव्यू था। आई होप इतना बात आपको समझ में आया होगा। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एग्रीमेंट के साथ, नेक्स्ट कंसेप्ट के साथ। जब तक एंजॉय करें और पढ़ाई करें।